हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Rizwana Asif और मैं हूं रिजवाना, आपकी दोस्त एंड आपकी होप। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूं। तो दोस्तों हाजिर हूं फिर एक और मज़ेदार वीडियो के साथ, एक और मज़ेदार रेमेडी के साथ। आशा करती हूँ आप लोगों को सारी वीडियोस मेरी अच्छी लगती हैं, लेकिन मेरे को एक शिकायत है आप लोगों से, अगर आप लोग मेरी वीडियोस देखते हैं, आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को सब मेरे वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया कीजिए दोस्तों। यही आपका प्यार, यही आपका सपोर्ट है जो मुझे मोटिवेट करता है आगे आपके साथ बहुत ही ज़्यादा गज़ब की रेमेडी शेयर करने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों ये था मेरा अपनापन, ये थी मेरी अपनी बात, मेरे अपने मन की बात जो मैंने आपसे शेयर की, ठीक है। अब हम बताते हैं आपको आगे इस रेमेडी के बारे में, इस वीडियो के बारे में। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है बहुत ख़ास वीडियो है, क्योंकि आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही ज़्यादा स्पेशल फेस पैक। जी हाँ दोस्तों, जो फेस पैक आपके चेहरे से पिगमेंटेशन को रिमूव करेगा, आपके चेहरे से झाइयों, झुर्रियों, मलाजमा तक की दिक्कत को दूर करेगा। इनफैक्ट अगर आपके चेहरे पर हाइपर पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है तो ये उसे भी दूर करेगा, क्योंकि इसका मेन इंग्रेडिएंट्स है एलोवेरा। और यहाँ पर मैंने नेचुरल एलोवेरा का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो मार्केट वाले एलोवेरा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नेचुरल एलोवेरा बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होता है गाइज़। मेरी सलाह माने तो आपके घर पर एक एलोवेरा का पौधा होना बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। एलोवेरा के अंदर बहुत ही सारे ऐसे ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो आपकी स्किन को ग्लोई बनाते हैं, आपकी स्किन को टाइट बनाते हैं, ब्राइट बनाते हैं, आपके चेहरे को चमकदार बनाते हैं, बेदाग बनाते हैं। और भी मैंने और भी इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं जो आपको आगे इस वीडियो में पता चलेंगे, ठीक है। ये फेस पैक जो है गाइस आपके चेहरे से ऑलमोस्ट आपके फेस के सारी प्रॉब्लम्स को दूर कर देगा, आपके चेहरे से टैनिंग को ऐसे रिमूव करेगा जैसे आपकी स्किन से कोई परत निकल गई है, आपकी स्किन को चमकदार, ग्लोई, सफल, सॉफ्ट बनाएगा। एलोवेरा जो है, एलोवेरा के अंदर एक एलम नाम का पदार्थ हो जा होता है जो हमारी स्किन से पिगमेंटेशन को रिमूव करता है, साथ ही साथ झुर्रियों को दूर करता है। तो यहाँ पर आज मैं आपको बताने वाली हूँ ये फेस पैक। बातें बहुत सारी हो गई, चलिए अब बातें ना करती हूँ, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो मेक श्योर वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। अभी चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं आपको बता रही हूँ यहाँ पर आप चाहें तो मार्केट वाले एलोवेरा का इस्तेमाल कर सकते हैं, एलोवेरा जेल का, लेकिन मैं यहाँ पर मार्केट वाले एलोवेरा जेल का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। मैं यहाँ पर नेचुरल एलोवेरा का इस्तेमाल करूँगी। आप चाहें तो नेचुरल एलोवेरा का इस्तेमाल कर सकते हैं और नहीं तो आप मार्केट वाले एलोवेरा का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो नेचुरल चीज़ें नेचुरल ही ग्लो देती हैं, क्योंकि इसमें कोई केमिकल, कोई भी प्रिजर्वेटिव नहीं होता है, इसलिए मैं यहाँ पर नेचुरल एलोवेरा का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये आपकी स्किन को चमकदार, ग्लोई, सफल, सॉफ्ट बनाने के साथ साथ आपकी स्किन से प्रॉब्लम्स को भी दूर करेगा, लाइक झाइयों, झुर्रियों, पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम को भी दूर करेगा।
तो यहाँ पर मैंने तकरीबन एक से दो इंच का टुकड़ा ले लिया है एलोवेरा का और उसे अच्छे से मैंने नीट एंड क्लीन करके यहाँ पर उसका जेल को सेपरेट कर लिया है। गाइस अगर आप जानना चाहते हैं कि आप मार्केट जैसा एलोवेरा जेल घर पर कैसे बना सकते हैं तो उसके लिए भी मैंने एक वीडियो अपने चैनल पर पोस्ट किया हुआ है, आप चाहें तो वो चेकआउट कर सकते हैं और मार्केट जैसा एलोवेरा जेल आप घर पर बना सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ इस पैक को और ज़्यादा पावरफुल बनाने के लिए। जैसे कि मैंने कहा कि ये जो पैक है आपकी स्किन से हाइपर पिगमेंटेशन को भी रिमूव करेगा, तो ये यहाँ पर मैं नेक्स्ट इंग्रेडिएंट यूज़ कर रही हूँ, ये है जायफल यानी कि Nutmeg. Nutmeg चार से पाँच रुपये का आपको ईजिली मार्केट में मिल जाता है। इसे मैंने अच्छे से कद्दूकश कर लिया है और यहाँ पर हमने इसका एक पाउंस पेस्ट बना लिया है। गाइज़ साथ दोनों चीज़ों को मिक्स कर लिया है और मैंने यहाँ पर ऐड किया है बेसन। तो उसकी क्लिप ना गाइज़ मेरे से गलती से डिलीट हो गई थी, इसलिए मैं आपको पहले ही बता दे रही हूँ। यहाँ पर मैंने इस्तेमाल किया है नेचुरल एलोवेरा का Nutmeg और यहाँ पर मैंने एक चम्मच बेसन का इस्तेमाल किया है। ठीक है, बेसन आपने लेना है। बेसन अच्छे से आपकी स्किन को क्लैरिफाई करता है, क्लेंस करता है और नेचुरली क्लेंजर का काम भी करता है, जो एक फेस वॉश करता है, लाइक आपके फेस से फेशियल हेयर को भी रिमूव करता है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ ये है बादाम का तेल। तो बादाम का तेल हमारी स्किन को नेचुरली शाइन देने के लिए, ग्लो करने के लिए बहुत ही बेहतरीन होता है। आप चाहें तो इसकी जगह पर कोकोनट ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो आप विटामिन ई की एक कैप्सूल भी यूज़ कर सकते हैं। बादाम का तेल मेरी अगर सलाह माने तो बादाम का तेल ज़्यादा अच्छा होता है सर्दियों में। ठीक है, नेक्स्ट अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छा सा मॉइस्चराइज़र प्रोवाइड करने के लिए। सारी चीज़ें हमारी स्किन को क्लैरिफाई करती हैं, क्लीन करती हैं, तो कोई चीज़ ऐसी होनी चाहिए ना जो हमारी स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज़ करे, साथ ही साथ हाइड्रेट भी करे। तो यहाँ पर मैं इन सब चीज़ों का बड़ा भाई यानी कि शहद को ऐड कर रही हूँ। शहद जो है नेचुरली हमारी स्किन को क्लीन करता है, लाइट करता है, हमारी स्किन को ब्राइट करता है, एक चमक हमारी स्किन को देता है। तो सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और ये रेडी है हमारा फेस पैक। तो अब आपने इसे बनाना सीख लिया। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसे आपने कैसे अप्लाई करना है। तो ये देख सकते हैं आप, ये इसके अंदर सारी चीज़ें हमने इंक्लूड कर ली हैं और यहाँ पर ना ही हमने किसी पानी का ऐड किया है, ना ही ना ही हमने पानी का इस्तेमाल किया है और ना ही हमने रोज़ वाटर का इस्तेमाल किया। और फिर भी आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से रेडी हो चुका है। जस्ट because जो एलोवेरा जेल है वो धीरे धीरे और भी ज़्यादा थिन हो जाता है और साथ ही साथ मॉइस्चराइज़र के लिए हमने इसमें डाला हुआ है शहद, जो कि आपकी स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज़ करता है। अब आपने अपने नीट एंड क्लीन फेस पर यानी कि अपने अपने फेस को करना है वॉश बहुत अच्छे से और उसके बाद आपने इस फेस पैक को अप्लाई करना है। तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट रहने देना है अपने चेहरे पर। उसके बाद आपको अपने फेस को ठंडे पानी से या नॉर्मल वाटर से आप वॉश कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप गर्मियों में ये फेस पैक बना रहे हैं तो आप ठंडे पानी से वॉश कर सकते हैं। ठंडे पानी से वॉश करने का एक बेनिफिट होता है कि आपके जो पोर्स होते हैं ना, ओपन पोर्स या लार्ज पोर्स, वो टाइट अप हो जाते हैं। एक टोनर का काम करता है ठंडा पानी। आपने बर्फ़ का इस्तेमाल सुना होगा अपने चेहरे पर कि बर्फ़ का इस्तेमाल करने से बहुत बहुत बेनिफिट मिलते हैं। यही बेनिफिट होता है कि ठंडा पानी और बर्फ़ एक ही काम करता है, आपकी स्किन के जो पोर्स होते हैं उन्हें श्रिंक कर देता है, आपके जो रोम क्षेत्र होते हैं उन्हें ये सिकोड़ देता है, जिससे आपको ओपन पोर्स की प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाती है। तो लास्ट में आप ठंडे पानी का इस्तेमाल करेंगे तो आपको एक बेनिफिट ये मिलेगा। पंद्रह मिनट के बाद आपको अपने चेहरे को धो देना है। ठंडा पानी ले सकते हैं, नॉर्मल वाटर ले सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद आपने अपने फेस को अच्छे से क्लीन करना है और अच्छे से करना है मॉइस्चराइज़र अप्लाई। कोई भी मॉइस्चराइज़र आप ले सकते हैं। अगर एलोवेरा जेल इस्तेमाल करना चाहते हैं तो एलोवेरा जेल ले सकते हैं। नेचुरल करेंगे तो और भी ज़्यादा बेनिफिट मिलेंगे आपको। वीडियो कैसा लगा, मेरी इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, अगर वीडियो अच्छा लगे तो मेक श्योर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया और मज़ेदार लेकर, तब तक के लिए।